नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। आज मैं आपके लिए समर स्पेशल बहुत ही इजी, बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी लेकर आई हूँ, नेपाली चुकौनी। तो चलिए बनाते हैं इस यमी सी रेसिपी को आपके साथ। इसे तैयार करने के लिए हमें चाहिए दही। तो दही एकदम फ्रेश होना चाहिए, खट्टा दही आप बिल्कुल भी यूज़ ना करिए। तो एक बाउल में हमने डाला है दही, ज़रूरत के अकॉर्डिंग आप इसमें दही डालिए। और दही के साथ अब हम इसमें मिक्स करने वाले हैं किचन के कुछ रेगुलर मसाले। तो मसालों में हमने डाला है अमचूर पाउडर, एक चम्मच हमने इसमें अमचूर पाउडर डाला है। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिए। एक चम्मच हमने इसमें डाला है जीरा पाउडर। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो हमने रॉक सॉल्ट का यूज़ करा है और आधा चम्मच के करीब हमने इसमें नमक डाला है। इसी के साथ अब मैं इसमें डालूंगी उबले हुए आलू, जिसको हमने पीसेस में कट करके रखा है। तो ये देखिए, इस तरह से हमने इसे पीसेस में कट कर लिया था और इसे अपने दही में हम छोड़ देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज। तो प्याज हमने कच्चा ही यूज़ करना है अपनी रेसिपी में, क्योंकि ये समर स्पेशल है। तो प्याज को भी हमने इस तरह से बारीक बारीक कट करके रखा था। और इसी के साथ अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और दोस्तों, अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पर, अभी तक आपने मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं करा है तो उसे भी कर लीजिए। मेरे चैनल पर आपको बहुत ही हेल्दी और इजी रेसिपी मिलेगी। सारे सामान को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये देखिए कुछ इस तरह से। और अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में घी गरम करेंगे। तो ये देखिए, हमने तड़के के लिए घी गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे जीरा। तो एक चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे, थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे हींग, और हींग के बाद हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी और इस तड़के को हम अपने दही पर छोड़ देते हैं। तो इस रेसिपी को आप चावल के साथ, पराठों के साथ एंजॉय करिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो दोस्तों, तैयार है हमारी नेपाली चुकौनी की रेसिपी। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मिक्स भी हम इसे कर लेते हैं। तो तैयार करने के बाद आप इसे फ्रिज में रखिए, जब भी आपको ज़रूरत है आप इसे सर्व करिए। तो दोस्तों, तैयार है हमारी रेसिपी। Thanks for watching.